छत्तीसगढ़ में जब से स्कूल सत्र प्रारंभ हुई है तब से जिले के ज्यादातर स्कूलों में भवन जर्जर होने के साथ शिक्षकों की कमी बराबर बनी हुई है, जिसके चलते जिला प्रशासन से लगातार इन समस्याओं की मांग की गई। उसके बावजूद भी ना तो जर्जर भवनों का हाल सुधर रहा है और न ही शिक्षकों की कमी दूर हो रही है। इसी तरह का मामला धमतरी जिले के नगरीय क्षेत्र का पांवद्वार ग्राम में देखने को मिला, जहां के प्राथमिक शाला का भवन बेहद जर्जर हालत में है और ऐसे स्थिति में कभी भी बड़ा हादसा होने की संभावना बराबर बनी हुई है। बता दें कि जिस भवन पर कुछ वक्त अंदर बैठ पाना मुश्किल है, उस भवन में शाला संचालित किया जा रहा है। इसी बीच अगर कोई दुर्घटना घट जाती है तो इसका जवाबदार कौन होगा। इसके अलावा प्राथमिक शाला में शिक्षकों का भी कमी बरा, बराबर बना हुआ है और शाला में करीब पैंसठ बच्चे पढ़ाई करने आते हैं। इन सब समस्याओं को लेकर ग्रामीण जनपद पंचायत की ओर से शिक्षा विभाग में कई बार दर्ज करा चुके हैं, लेकिन अभी तक इस ओर ध्यान नहीं दिया गया है। धमतरी से वैभव चौधरी की रिपोर्ट।
आज हम लोग मैडम के पास आए थे अपना आवेदन लेकर, क्योंकि हमारे प्राथमिक शाला भवन बहुत ही जर्जर हो चुका है, कभी भी घटनाएं हो सकती हैं और इससे बच्चे को क्षतिग्रस्त हो सकते हैं, क्योंकि बच्चे जो है हमारे कल के भविष्य है, आने वाला भविष्य। अगर बच्चे को है कुछ व्यवस्था ही नहीं रहेगा तो वो लोग आगे नहीं बढ़ पाएंगे। तो यही निवेदन है कि हमारा कि जो हमारा भवन है तो जल्द से जल्द डिसमेंटल के लिए स्वीकृति हो और नए भवन के लिए हो, ताकि बच्चे अपना भविष्य बना सके और एक अपना जो भविष्य में जो सपने देख रहे हैं उसको साकार कर सके। यही हमारी मांगे है। शिक्षक की भी कमी है क्योंकि एक ही शिक्षक है अभी।
मैं कलेक्ट्रेट मैडम के पास एक मांग लेके आया था, जो अपना स्कूल है लगभग उन्नीस सौ पैंसठ में बना है, लगभग ये साठ साल हो गया है। यहाँ जर्जर है, मतलब क्षतिग्रस्त होने का कभी भी चांस है उसमें। क्या अब बार बार हम लोग आवेदन दे चुके हैं, आपका एस डी एम के पास भी दे चुके हैं, जनपद में भी दे चुके हैं और अपना विधायक को भी दे चुके हैं। इस बार अब अपन कलेक्ट्रेट मैडम के पास आएगा ताकि इस बार हम लोग का समस्या का समाधान हो सके करके। यहाँ टीचर का भी कमी है और क्या बोलना चाहिए, स्कूल पहले बनना चाहिए। क्या है, बच्चे अगर डर के पढ़ेंगे तो पढ़ नहीं पाएंगे। क्या है।
अवस्था तो हमारे जर्जर बिल्डिंग के कारण से पढ़ाई प्रभावित नहीं हो रही है। वो बिल्डिंग अलग थलग है जिसको तोड़वाने के लिए आदेशित इस सप्ताह में हो गया है, उनका परीक्षण किया जा रहा है। आर ई संतावन ऐसे विद्यालय था जिसका अतिशीघ्र किया जाए, उसके कारण से पढ़ाई प्रभावित नहीं है। पानी टपक रहा है वहाँ वहाँ हमने इंश्योर कर दिया है कि आ, एक ही गांव में दो स्कूल है तो उसको शिफ्ट में लगाया जाए ताकि किसी प्रकार की कोई बात ऐसे नहीं आएगी। और सामुदायिक भवन में भी चाहे तो परिस्थिति जन्य आप लगा सकते हो, लेकिन बच्चों को सेफ रखना है।